ये दो candles हम लोगों को देखनी है। आज जो हम लोग एक काम करेंगे ना, ये नौ पंद्रह और थ्री ट्वेंटी फाइव की कैंडल का क्या रोल प्ले होता है नेक्स्ट डे के लिए, किस तरह से ये दो candles के हाइज और लोज हैं, मतलब कुल मिलाकर के ये दो कैंडल जो रेंजेस ड्रॉ करती है उन रेंजेस के अंदर नेक्स्ट डे मार्केट के मूव्स क्या होते हैं अगर प्राइस उस लेवल पर टकराता है तो। देखिए, माना ही जाता है कि नाइन फिफ्टीन पर जो हमारी कैंडल फॉर्म हुई वहां से मार्केट अपनी स्टार्ट होती है। ये वाली कैंडल, ये बुलिश हो या बेरिश हो, कैसी भी कैंडल हो, यहाँ से मार्केट शुरू होती है। मतलब कि जो बड़े प्लेयर्स हैं, जो प्राइस मूवर्स हैं, उनकी एंट्री होती है यहाँ पर। आपने सुना होगा कि शुरुआत में nine thirty, nine thirty five, nine forty, nine forty five के बाद में ही ट्रेड एग्जीक्यूट करो, उससे पहले मत करो, because market को थोड़ा सा सेटल होने का मौका दो। ये हम लोगों के लिए नाइन फोर्टी फाइव का टाइम हम लोगों के लिए नहीं है, रिटेल ट्रेडर्स के लिए नहीं है, ये बिग ट्रेडर्स के लिए है जो होलसेलर होते हैं। अब ये वाली जो कैंडल होती है ना नाइन फिफ्टीन की, इस वजह से भी इंपॉर्टेंट होती है। प्लस नाइन फिफ्टीन की कैंडल ज्यादातर जो आपको दिखेगी एक गैप अप या फिर गैप डाउन में दिखेगी ज्यादातर। ऐसा नहीं है हर बार होगा, लेकिन ज्यादातर आपको गैप अप और गैप डाउन में ही दिखेगी। मतलब कि इस कैंडल का एक अपना इंपॉर्टेंस, एक अपना सिग्निफिकेशन निकल के आता है पूरे प्राइस के दौरान। और जो दूसरी ये कैंडल है हमारी थ्री ट्वेंटी फाइव की कैंडल, ये जो कैंडल होती है ये होती है मार्केट के क्लोज होने की। यहां से भी ज्यादातर जो रिटेलर्स हैं, जो जीरोधा है वो भी शायद नाइन थर्टी तक का मौका देता है आपको, नाइन ट्वेंटी फाइव का, उसके बाद से बंद, इंटरडे ट्रेडिंग बंद हो जाती है। लास्ट तक जो प्राइस का मूव करता है और जहां पर मार्केट जिस कैंडल के थ्रू मार्केट क्लोजिंग मांगती है वो ये वाली कैंडल होती है थ्री ट्वेंटी फाइव की, लास्ट तक थ्री ट्वेंटी तक। हाँ, जीरोधा में है, थ्री ट्वेंटी तक मार्केट क्लोज हो जाती है, आपको निकलना पड़ेगा। और थ्री ट्वेंटी फाइव ही लास्ट कैंडल बनती है, क्योंकि यहां से मार्केट हमारी स्टार्ट हो रही है और यहां पर क्लोज हो रही है। एक स्टॉक के अंदर ये बोला जाता है कि दो कैंडल हमारी इंपॉर्टेंट होती है, जिस कैंडल से मार्केट हमारी शुरू हो रही हो, जहां से स्टॉक का मूवमेंट शुरू हो रहा हो और उसकी क्लोजिंग कहां पर हो रही है। तो एक तो टाइम को लेकर के, दूसरा जो इसका सिग्निफिकेशन निकल के आता है, क्यों हम मानते हैं इसको इंपॉर्टेंट, हम इस लोग इसको पढ़ ही क्यों रहे हैं। तो दूसरा रीजन इसका है, सेकंड रीजन, सेकंड रीजन है स्टॉक की ओपनिंग और स्टॉक क्लोजिंग। क्या होता है ये, स्टॉक की ओपनिंग कहां पर हो रही है? <clears throat> Price ने हमारे मूव किया down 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 इस तरह से। अब ये जिसकी ओपनिंग है ये यहां पर हुई है और इस वाले पॉइंट पर, और जो क्लोजिंग है वो यहां पर हुई है। मतलब कि ये वीक क्लोज हुआ है। और जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाएगा, ये तो डाउन साइड की तरफ गिरा है। अभी मार्केट कलर का जो कलर है इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करिएगा और कॉमन सेंस के अकॉर्डिंग। लो एक ये प्राइस मेरा अप साइड की तरफ मूव कर रहा है, ये वीक क्लोजिंग थी। यहाँ पर जो मार्केट की ओपनिंग हुई है वो यहाँ पर हुई है और जो क्लोजिंग हुई है वो इस वाली जगह पर हुई है, इस एक पॉइंट पर हुई है। तो इसकी जो ओपनिंग हुई है, इसकी जो क्लोजिंग हुई है हमारी, ये है वीक वीक क्लोजिंग। और इस वाली कैंडल की जो ओपनिंग हुई है अपनी, ये क्लोजिंग हुई है, ये स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग है, स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग। इसलिए हम लोग इन दो candles को बहुत ज़रूरी मानते हैं। अक्सर इन दो candles का यूज हमारा ट्रेड एग्जीक्यूशन में और टारगेट डिसाइड करने के लिए किया जाता है। बहुत ज़्यादा यूज इसका टारगेट डिसाइड करने के लिए ही होता है। ठीक है, इतना बहुत है, इतना काफ़ी है इस candles के बारे में। अभी देखिए हम लोगों को करना क्या है नेक्स्ट वीक। कल हमने कहा था ना कि नेक्स्ट वीक आप लोगों को एक हम होमवर्क देंगे छोटा सा, जो कि पूरे वीक आप लोगों को करना होगा। क्या है वो होमवर्क? ये एक कैंडल है, अभी मेरी नाइन फिफ्टीन की भी हो सकती है, थ्री ट्वेंटी फाइव कोई भी हो सकती है। प्राइस जब हमारा हमारी इस एक कैंडल से टकराता है, इस कैंडल के हाई से या फिर इस कैंडल के लो से, इस कैंडल के जो लो पॉइंट है, लो प्राइस है, इस कैंडल के डाउन से या फिर इस वाले डाउन पॉइंट से टकराता है, तो इसके अंदर की मूवमेंट्स क्या होती है? दोनों ही हैं, नाइन फिफ्टीन थ्री ट्वेंटी five दोनों कैंडल से। हमारा काम होगा नेक्स्ट वीक टोटल इन दो candles के हाइज और लोस का क्या इफेक्ट गिरता है नेक्स्ट डे, अगर प्राइस हमारा उस लेवल पर टकराता है तो। आपको ये एक ऑब्जर्वेशन करना है कि क्या मूवमेंट होता है। हो सकता है अभी तक आप लोगों ने मार्केट को इस तरह से, इस नजरिए से ना देखा हो।
आप लोगों को इस वीक ये काम करना है, इसको देखिएगा, ऑब्जर्व कीजिएगा, और नेक्स्ट वीक जब हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे ना तो पहले इसके ऊपर एक डिस्कशन करेंगे छोटा सा। कुछ ज़्यादा इसमें अपनी गणित नहीं लगानी है, ना ही इसमें ज़्यादा दिमाग लगाइएगा। हमने भी क्या कहा कि प्राइस जब हमारा हमारे इस लेवल से टकरा रहा है तो उसके अंदर की मूवमेंट्स क्या हो रही हैं, बॉडी लैंग्वेज स्टॉक की क्या बन रही है। बॉडी लैंग्वेज से आप मतलब समझ रहे हो, एक सेंस, सेंस आप क्या सेंस कर पा रहे हो। अक्सर ये स्टोरी अपने क्लास वगैरह में सुनाते हैं। सेंस का मतलब ये होता है कि किसी भी फील्ड में जब आप लगातार प्रैक्टिशनर के तौर पर काम कर रहे हो, आप डॉक्टर हो, आप इंजीनियर हो, आप कोई ऑफिसर हो, है ना, आप आई ए एस हो, I P S हो, कोई ऑफिसर हो, आप कुल मिलाकर के किसी भी फील्ड में आप काम कर रहे हो, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, आपका कोई कंप्यूटर की शॉप है, है ना, आपके पास कोई कस्टमर आया, क्योंकि आप पिछले दस साल पंद्रह साल से लगातार आप कंप्यूटर रिपेयर कर रहे हो, सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहे हो, सॉफ्टवेयर को सॉफ्टवेयर में कुछ इशू आता है तो उसको आप सॉल्व कर रहे हो, और वहीं बगल में आपका एक दोस्त बैठा है, उसको कुछ नहीं आता है। कुछ नहीं का मतलब कि उसको सॉफ्टवेयर के बारे में कोई जानकारी नहीं है, कोई कोई भी नॉलेज नहीं है। अब आपकी शॉप में एक कोई फ्रेंड आता है, आपको बोलता है कि देखिए यार मेरे सिस्टम में कुछ हो गया है और ये चल नहीं रहा है। अच्छा, तो उसने कंप्यूटर, वो कंप्यूटर को छुएगा भी नहीं, क्या इशू क्या है तुम बताओ सिर्फ। तो जब वो बोलेगा कि हम विंडो स्टार्ट करने तो क्लोज हो जा रही है, मतलब विंडो स्टार्टिंग लिख करके आ रहे हो क्लोज हो जा रही है, फिर से विंडो स्टार्टिंग लिख करके आ रहे हो क्लोज हो जा रही है। अब उसका जो दोस्त बगल में बैठा है ना उसको नहीं समझ में आएगा ये सब क्या है, window starting close open close ये सब क्या हो रहा है। लेकिन वो क्योंकि उसका काम यही है, वो रोज इन्हीं सारी सिस्टम्स को देखता है, ऐसे ही कुछ मिली जुली प्रॉब्लम्स उसके पास आते हैं। उसने जैसे ही ये सुना ना कि विंडो ओपनिंग स्टार्टिंग दिखता है बाद में क्लोज हो जाता है, उसको तुरंत मालूम पड़ गया कि इसका विंडो की प्रॉब्लम है, विंडो में वापस से अपडेट करनी पड़ेगी या विंडो वापस से इंस्टॉल करनी पड़ेगी। पहले जो पड़े उसको अनइंस्टॉल मार करके दूसरी विंडो डाल देंगे और ये वापस से रन करने लगेगा। यहाँ पर जो काम आया ना, ये उसका सेंस, इतने दिन से मार्केट में काम करते हुए तरह तरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हुए उसको अब ये सेंस हो चुका है कि ये प्रॉब्लम बता रहे हैं ना तो नाइन्टी परसेंट यही प्रॉब्लम होगा, टेन परसेंट चांस है कि कुछ और दूसरी प्रॉब्लम हो, लेकिन नाइन्टी परसेंट यही है। एक फार्मर है, शायद हम लोग बरसात के आने जाने का और गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, सर्दी ज़्यादा हो रही है, तो सर्दी कितनी ज़्यादा पड़े इसका क्या असर हमारी खेती के ऊपर पड़ेगा, समझ पा रहे हैं ना, जिस चीज़ से हम आपको रिलेट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर के अपनी फील्ड का सेंस हर उस इंसान के अंदर होता है जो कि अपनी उस फील्ड में लगातार काम कर रहा हो। आप लोग भी जिस फील्ड के अंदर हो, अपनी फील्ड के आपको अलग एक एक्सपीरियंस होगा। यही एक्सपीरियंस हम चाहते हैं कि मार्केट के अंदर आपका हो।
और इसे डेवलप करना होगा। मे बी अभी आप लोगों का experience one year, one and half year इस तरह का है। एक है कि जो टू थाउजेंड एटीन और नाइनटीन से है, अपने ग्रुप में है, उनका ज़्यादा एक्सपीरियंस आप लोगों से। जब हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे ना, तो ऐसा ना हो कि पाँच दस साल हम लोग मार्केट में गुजार दें, एक्सपेंड कर दें, और दस साल के बाद में हमारे पास हमारा कुछ एक एक्सपीरियंस हो ही ना, क्योंकि हमने कभी इस नज़रिए से मार्केट के बारे में सोचा ही नहीं। सोचने की कोशिश करिए, इस तरह से भी मार्केट के बारे में सोचिए और अपना एक सेंस डेवलप करने की कोशिश करिए। इसमें जो आपकी हेल्प करेंगी, हम छोटी छोटी टेक्निक्स बताते जाएंगे ना, ये टेक्निक्स आपकी हेल्प करेंगी। अभी हमने कहा कि बॉडी लैंग्वेज, किस तरह की बॉडी लैंग्वेज यहाँ पर फॉर्म हो रही है, क्या इसके अंदर रिजेक्शंस आपको दिख रहे हैं, या फिर यहाँ पर पूरी तरह से मार्केट अपसाइड की तरफ क्लोज हो रही है और वॉल्यूम्स भी अच्छी खासी आ रही हैं। इन तीनों ही candles की अपनी अलग अलग बॉडी लैंग्वेज है ना। प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग तो है बट हमारी रेंज के अंदर है। प्राइस ने बाहर की तरफ निकलने की कोशिश की बट ऊपर से इसको सेलिंग प्रेशर मिला और वापस से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। यहां पर क्या हुआ है, एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट, एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है, वॉल्यूम्स भी आ गई हैं। देख पा रहे हैं ना, तीन कैंडल एक ही रेंज पर तीन कैंडल, बट तीनों कैंडल का जो बॉडी लैंग्वेज है वो अलग अलग है। हमें ये कैच करना है। वो भी एक स्टॉक हम ओपन कर लेंगे अपना, बैंक निफ्टी है, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम रहेगा। हम लोग एक काम करेंगे, प्रीवियस डे की नाइन फिफ्टीन की कैंडल और प्रीवियस डे की थ्री ट्वेंटी फाइव की कैंडल, समझ में आ रहा है ना? हमें ये देखना है कि प्राइस ने किस तरह से यहां पर मूवमेंट दिखाया। जैसे ही प्राइस नाइन फिफ्टीन के नीचे की तरफ आया था ना, हमने यहां पर कुछ क्वांटिटीज अपनी शॉर्ट कर दी थी। लगभग पांच लॉट थे हमारे बैंक निफ्टी के अंदर, हमने शॉर्ट कर दिए थे। शिव जी ने बताया प्राइस हमारा थ्री ट्वेंटी फाइव से टकरा रहा है। थ्री ट्वेंटी फाइव पर टकराने के बाद में यहाँ पर देखिए एक इंगल्फिंग फॉर्म हुई और मार्केट ने अपसाइड की डायरेक्शन हम लोगों को शो किया है। मतलब कि चांसेस हैं कि प्राइस अपसाइड की तरफ मेरा टर्न हो जाएगा। हमने क्या किया, यहीं पर शायद पंद्रह सौ दो हज़ार रुपए के आसपास का कुछ प्रॉफिट था, लेकर के चुपचाप बाहर निकल गए। हम ये चीज़ नहीं देख पाए। मतलब मालूम है कि इस तरह से काम करना है, कुछ एक candles होती हैं, कुछ पॉइंट्स होते हैं जहां पर हमें अवेयर रहना होता है, लेकिन हम नहीं। जब रनिंग मार्केट थी तो यहाँ पर इस एक छोटी सी चीज़ को हमने अवॉइड किया, लेकिन जब उन्होंने बताया तो सीधे फिर दिमाग में नहीं, गलत गलत एग्जीक्यूशन है ये हमारी। एक बुलिश फॉर्मेशन फॉर्म हो रही है, प्राइस अपसाइड की तरफ टर्न हो रहा है। देखिए कितने देर तक प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ रहा। हम अगर नाइन फिफ्टीन के हाई पर भी अगर अपना स्टॉप लॉस लगा लेते लगा देते ना तो अच्छा खासा हमारा लॉस होता।
लॉस होता, प्रॉफिट होता, क्या क्या था, हम ये चीज़ आपको नहीं समझा रहे। जो चीज़ हम आपसे क्लियर करना अभी इस वक्त जो हम एक चीज़ क्लियर करना चाह रहे हैं वो है आपका इन दो candles को लेकर के आपका प्रोस्पेक्टिव, आपका देखने का नजरिया, आपका तरीका कि इन candles ने देखिए किस तरह से इम्पैक्ट डाला है, क्या इफेक्ट गिरा है यहाँ पर, है ना। आपको ये दो candles देखनी है, इसको देखना ही नहीं है सिर्फ और सिर्फ प्राइस के इस रेंज के पास होने वाली मूवमेंट यहाँ सब लोगों को ऑब्जर्व करनी है। I hope जो पॉइंट हमने आपको क्लियर अभी करना चाहा वो क्लियर हुआ होगा। कोई भी अगर आपका डाउट है तो अभी आप क्लियर कर सकते हो हमसे, अदरवाइज क्लास यहीं पर हम लोग क्लोज करते हैं अपने। अगर कोई डाउट है तो आप लोग क्लियर कर सकते हो। ओके, किसी भी तरह का डाउट नहीं है। एंड एक क्या और हम लोग स्टॉक ले लें, सूरज टाइप कीजिए, क्या क्वेश्चन है आपका? बजाज फिनसर्व है, बजाज फिनसर्व को देखिए, लो हाई, इसके बाद में लो हाई, रेंज बन गई। क्या हो रहा है इन candles के पास में ही क्यों इस तरह के मूवमेंट्स हो रहे हैं? प्राइस यहाँ पर आकर के क्यों ठहर रहा है, क्यों रुक रहा है? हमें ये देखना है कि मेरे लेवल्स के पास में आकर के मार्केट की जो candles हैं, जो candles फॉर्म हो रही हैं, इनके अंदर की क्या एक्टिविटी हो रही है, जस्ट ये चीज़ देखनी है। ये सेंस नहीं समझ आया कि रिएक्शन बेयरिश क्यों था। सूरज, सूरज माइक अनम्यूट कीजिए जरा अपना। जी हाँ बोलिए।
हेलो।
जी
हाँ सर, वो फर्स्ट थिंग तो ये समझ में नहीं आ रहा थोड़ा सा, जो आपने स्टार्टिंग में जो कहा कि candles का जो वीक क्लोजिंग स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग है ना, उसमें थोड़ा कंफ्यूजन था कि अगर मार्केट अगर ग्रीन में ओपन हो रहा है या फिर ऊपर से नीचे आ रहा है तो वो वीक क्लोजिंग की तरफ होगा, तो ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रही है फिर रेड कैंडल फॉर्म हो रही है, तो रेड कैंडल का ओपन तो ऊपर आएगा। तो वहां पे थोड़ा सा मुझे जरा कंफ्यूजन था कि आपने ओपन जो नीचे मार्क किया था रेड कैंडल का, और दूसरी चीज की यहाँ पे अगर आप लो मार्क करें तो वहां पे बेरिश सेंस कैसे हुआ था वो बैंक निफ्टी में, वो वाला एक समझ में नहीं आया।
जब हम मार्किंग कर रहे थे, ड्राइंग कर रहे थे, तो हमने कहा था इसको थोड़ा सा कॉमन सेंस से समझिएगा। वहां पर हमने कलर्स को उतना वो नहीं किया, जो कलर मेरे पास पेंट में थे वो हमने उसी से में बना दिया।
ठीक है।
प्राइस की ओपनिंग यहाँ पर हो रही है और क्लोजिंग यहाँ पर हो रही है, हमें कोई मतलब नहीं ये बियरिश कैंडल है फर्स्ट या फिर ये बुलिश कैंडल है। प्राइस की ओपनिंग यहाँ पर हो रही है और क्लोजिंग यहाँ पर हो रही है, कोई मतलब नहीं बनता ये बुलिश कैंडल है हमारी या लास्ट की हमारी कैंडल बेरिश है। बस ओपनिंग और क्लोजिंग में ये जो डिफरेंस है ना डाउन साइड की तरफ, ये शो करता है हमको कि मार्केट का जो मूवमेंट है वो बेरिश मतलब वीक रहा है पूरा आज के दिन। लास्ट डे की मूवमेंट वीक, प्रीवियस डे की मूवमेंट स्ट्रॉन्ग, इस तरह से देखेंगे। और इसके बाद में बात रही बैंक निफ्टी की। यहाँ पर बैंक निफ्टी को लेकर के क्या क्वेश्चन था?
यहाँ पे ये क्वेश्चन था कि आपने कहा कि अ, मतलब कुछ चीजें आपसे मिस हो गई कि यहाँ पे बेरिश था लेकिन यहाँ पे एनगल्फिंग की तरफ से आपने कुछ तो प्रॉफिट बुक करके निकल आ, निकल आया। तो यहाँ पे ये बेरिश आपने डिसाइड मतलब कैसे किया था, वो थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ।
बेरिश डिसाइड कैसे किया था?
हाँ हाँ।
ठीक है, मतलब लास्ट डे की जो मूवमेंट थी ये हमारी बेरिश थी।
ओके।
थर्टींथ को ओवरऑल मार्केट देख करके लग रहा था कि मार्केट मेरी गिरेगी, जो कि यहाँ से वो डायरेक्ट गिरी भी है। ये चीजें हैं कि आगे चल करके हम आपको बताएंगे कि किस तरह से डिसाइड करेंगे कि मार्केट में अगर हमें सेलिंग करनी तो किस तरह से देखनी है, बाइंग करना तो क्या है। ये तो देखने के बाद से ही लग जाता है, थोड़ा थोड़ा लगने लगता है कि आज मार्केट हमारी बुलिश रह सकती है, बेरिश रह सकती है। मार्केट के इतना बड़ा मूवमेंट डाउन साइड की तरफ हुआ ना, ये जो गिरी, प्लस प्रीवियस डे का कुछ मूवमेंट देख करके थोड़ा थोड़ा अंदाजा हुआ।
हाँ हाँ।
आप निफ्टी को देखोगे तो वो भी गिर रही थी,
ओके।
है ना। इस वजह से इसको देख करके लगा कि नहीं, मार्केट आज डाउन साइड की तरफ ही रहेगी। और फ्राइडे को जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना, वो महिंद्रा एंड महिंद्रा का ट्रेड था, उस पर हमने बाइंग की थी,
ओके।
एम एन एम, ये एम एन एम का ट्रेड था, इसके अंदर हमने आ, हमने अपनी बाइंग की थी। ऑटो सेक्टर आप पूरा देख लोगे वो पूरा बुलिश मूवमेंट था, बट बैंक निफ्टी इसके जस्ट अपोजिट थी, इसलिए इसके अंदर थोड़ा सा सेलिंग का व्यू लेकर के चले थे। आदित्य।
हेलो।
जी आदित्य सर बोलिए।
जो आपने जो ये लेवल बताए थे ना, वो नेक्स्ट डे तक ही वैलिड रहेंगे ना?
हाँ, नेक्स्ट डे के लिए।
ओके, मतलब अगर और सपोज जस्ट लाइक अभी यहाँ पे मतलब आपने बताया था कि प्राइस ओपन होके नीचे आ गए तो वीक रहेगा, राइट?
हाँ जी हाँ।
तो अभी मतलब हमने थ्री ट्वेंटी फाइव की जो प्रीवियस डे के लिए जो कैंडल मार्क की है,
हम्म
सपोज इन बिटवीन वहाँ पे अगर अ, मतलब मार्केट ओपन हो गया तो,
इन बिटवीन मार्केट ओपन हो गया
मतलब रेंज के बीच में,
तो रेंज पर आने का वेट करेंगे।
मतलब ब्रेक होने का ना, अपर साइड या लोअर साइड?
हाँ, अपर या लोअर को भी मेरी रेंज पर आने का हम वेट करेंगे बस।
ओके, वही।
ओके ठीक, ये जो पॉइंट अभी हमने समझा है इसको बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस करना और देखना कि मार्केट के मूवमेंट्स जो अभी हमने आपसे बताया ना, मार्केट के मूवमेंट्स देखने हैं आप लोगों को, बस सिंपल। अभी जस्ट अपनी स्टार्टिंग है, stock selection, entry, stop loss बहुत दूर है अभी, उससे पहले कुछ एक ज़रूरी काम है जो कि हम लोग कंप्लीट करेंगे पूरी तरह से। ठीक है, thank you सभी लोगों को, और नेक्स्ट वीक हम लोग मिलते हैं सेम टाइम पर। Good night.